Hello student, this is Shikha Srivastava from Mathematics Farm. Students, आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग class 6 chapter 1 that is knowing our number में एस्टिमेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं। एस्टिमेशन में हम लोग General rule of Estimation पढ़ने वाले हैं। तो क्या है general rule of estimation? General rule of estimation ये कहता है कि आप किसी भी नंबर को उसके ग्रेटेस्ट प्लेस तक राउंड ऑफ कर सकते हैं। आप किसी भी नंबर को उसके ग्रेटेस्ट प्लेस तक राउंड ऑफ कर सकते हैं। तो इसका क्या मतलब है? जैसे मैंने 193 लिया है नंबर, तो 193 में कितने प्लेस हैं? 100 प्लेस है। तो इसको आप 100 प्लेस तक राउंड ऑफ कर सकते हैं। 1 टेंस 100, तो 100 प्लेस तक राउंड ऑफ करने में मैंने बताया था दो जीरो लगे, दो जीरो आएंगे, क्योंकि 100 में दो जीरो आते हैं तो यहाँ पे भी दो जीरो आएंगे। अब ये जो 100 प्लेस का नंबर है उसमें बताइए 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? तो होगा, क्योंकि ये 9 जो है वो 5 से बड़ा नंबर है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? 2। और वैसे भी आप देख सकते हैं ये जो 193 है, ये आप बताइए 100 के ज्यादा क्लोज है या 200 के ज्यादा क्लोज है? तो आप ऑब्वियस सी बात है 200 के ज्यादा क्लोज है। तो यहाँ पे वैसे भी आ गया है। आप 25 को राउंड ऑफ करेंगे तो 25 को कहाँ तक राउंड ऑफ करेंगे, किस प्लेस तक? तो इसमें देख लेते हैं कितने प्लेस हैं। 1 टेंस, इसमें दो ही प्लेस है, मतलब टेंस प्लेस है, तो इसको आप टेंस प्लेस तक राउंड ऑफ करेंगे। तो 10 में 1 0 होता है, तो यहाँ पे भी 1 0 होगा। और ये बताइए जो टेंस प्लेस पे नंबर है that is 2, इसमें 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? तो होगा, क्योंकि यहाँ पे 5 है। 5 या 5 से बड़ा नंबर अगर होता है तो 1 ऐड हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? 3। उस तरह उस दूसरे तरीके से भी देख लेते हैं। 25 बताइए 20 के ज्यादा क्लोज है या 30 के? तो एकदम इक्वल इक्वल है, है ना। लेकिन जब एकदम मिड टर्म आ जाए तो आप हमेशा बड़े वाले नंबर को लेंगे, छोटे वाले नंबर को नहीं लेंगे, क्योंकि ये दोनों 5 5 के उस पे है डिस्टेंस पे, तो आप क्या लेंगे? बड़ा वाला नंबर हमेशा लेंगे, तो 30 होगा। 96 को राउंड ऑफ करना है, 96 में 2 प्लेस मतलब टेंस प्लेस, तो इसको टेंस प्लेस तक राउंड ऑफ करना है। तो 6 की जगह 0 हो जाएगा, 9 की जगह बताइए 9 ही रहेगा या फिर 1 ऐड हो जाएगा? तो 1 ऐड होगा क्योंकि यहाँ पे 5 से बड़ा नंबर है 6, तो यहाँ पे 1 ऐड होगा तो क्या हो जाएगा ये 10। आप उस तरीके से भी देख सकते हैं। 96 को बताइए किसके ज्यादा क्लोज है, 90 के या 100 के? किसके ज्यादा क्लोज है? ऑब्वियस सी बात है 100 के ज्यादा क्लोज है।
अब 82 को राउंड ऑफ करना है। 82 में कितने नंबर्स हैं? 2 नंबर्स, मतलब कितने प्लेस है? टेंस प्लेस। तो इसको टेंस प्लेस तक राउंड ऑफ करना है, तो 1 0 तो लगा ही देंगे। उसके बाद ये जो टेंस प्लेस का नंबर है that is 8, इसमें बताइए 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा, क्योंकि ये 5 से छोटा नंबर है 2, तो यहाँ पे 8 ही रहेगा। नेक्स्ट 457, 457 में 3 डिजिट मतलब 100 प्लेस है, तो इसको कितने प्लेस तक राउंड ऑफ करेंगे? 100 प्लेस तक, तो दो जीरो तो आ ही जाएंगे। अब इस नंबर में बताइए जो 100 प्लेस पे है इसमें 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? तो इस नंबर पे डिपेंड करेगा। अगर ये 5 या 5 से बड़ा नंबर है तो 1 ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पे 1 ऐड हो जाएगा, क्या हो जाएगा? 5। और उस तरीके से भी मैं देख लेती हूँ 457 को। 457 बताइए 400 के ज्यादा क्लोज है या फिर 500 के? ऑब्वियस सी बात है 500 के ज्यादा क्लोज है। नेक्स्ट 8991, इसमें कितने प्लेस हैं? 4, मतलब इसमें 4 डिजिट है, 1000 प्लेस तक है, तो इसको हम 1000 प्लेस तक राउंड ऑफ करेंगे। 1000 में कितने जीरो? 3 जीरो, मतलब ये तीनों नंबर 0 बन जाएगा। अब ये जो 1000 प्लेस पे नंबर है इसमें बताइए 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? तो ये इस नंबर पे डिपेंड करता है। अगर ये 5 या 5 से बड़ा नंबर है तो इसमें 1 ऐड हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? 9। तो 8991 9000 के ज्यादा क्लोज है, इसलिए हम 9000 लिखेंगे। यहाँ देख लेते हैं 8991, आप बताइए ये 8000 के ज्यादा क्लोज है या 9000 के? ऑब्वियस सी बात है 9000 के, तो वही आएगा। नेक्स्ट 28,211, इसमें भी कितने प्लेस है? 1 tens 100,000 10,000, 10,000 place है, लेकिन आप राउंड ऑफ कहाँ तक करोगे? 1000 प्लेस तक। ओके, तो चलिए राउंड ऑफ करते हैं 1000 प्लेस तक, तो क्या हो जाएगा? 1 tens 100 1000, 1000 में कितने जीरो? 3 जीरो, तो ये तीनों नंबर तो जीरो बन गए। अब यहाँ बताइए 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? तो क्या करेंगे, या इस नंबर पे डिपेंड करता है, तो ये 5 से छोटा नंबर है 2, तो 1 ऐड नहीं होगा, यहाँ पे 8 ही रहेगा और यहाँ पे 2 तो वैसा का वैसा रहेगा। अब आप वैसे भी देख सकते हैं 28,211, ये आप बताइए कि 28,000 के ज्यादा क्लोज है या 29,000 के? ये 500 से छोटा है, इसका मतलब ये 28,000 के ज्यादा क्लोज है। नेक्स्ट 32,500, इसको भी 1000 प्लेस तक राउंड ऑफ करेंगे तो 1 tens 100,000, 1000 में कितने जीरो? 3 जीरो। उसके बाद ये जो 1000 प्लेस का नंबर है इसमें बताइए 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? तो यहाँ पे 5 है तो 1 ऐड हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? 33 हो जाएगा, 33,000। नेक्स्ट 45,390, इसको राउंड ऑफ करना है, इसको भी 1000 प्लेस तक राउंड ऑफ करेंगे यहाँ तक तो पूरा 0 हो गया। अब ये जो नंबर है इसमें बताइए 1 ऐड होगा कि नहीं होगा? तो ये इस नंबर पे डिपेंड करता है, ये नंबर 5 से छोटा है तो नहीं होगा, यहाँ पे 5 ही रहेगा, 4 ही रहेगा, ये हो जाएगा 45,000। I hope students आप लोगों को जनरल रूल समझ में आया होगा। मैंने राउंड ऑफ के बारे में अपने प्रीवियस लेक्चर में सारे ट्रिक्स एंड टेक्निक्स दे रखे हैं, अगर आप मेरी पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज आप उसको देखिए। ओके, तो स्टूडेंट्स मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.